इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत करता है यह डाइबेटीज के लोगों में बलड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है ओभी मिट जी एक्स दो टैबलेट पियार को भूजन के साथ लेना चाहिए अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें आपका डॉक्टर यह निरनय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार कि यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है अगर आप अच्छा महसूस कर रही है यह आपके बलड शुगर का स् बंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है। याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए। आपकी जीवन शेली पिटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। ओबीमिट GX-2 टैबलेट पी-ार का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट ब्लड ग्लुकोस तर में गिरावट यानि की हाइपोग्लाइसेमिया है। सुनिश्चित करें कि आप लो ब्लड ग्लुकोस लेवल के वाला स्रोथ जैसे कि शुगर वाले खादे पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है। शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इस से बचना चाहिए। अधर साइड एफेक्ट्स दाट में बी सीन ये उप्यूक नहीं हो सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपके ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट औ और लिव फंक्षन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।